सी में एंगल ए एक्स है, बी तीन एक्स है और सी वाई है। यदि three y minus five x बराबर तीस है तो दिखाइए कि यह समकोण त्रिभुज है। अच्छा समकोण त्रिभुज होने के लिए तीनों में से कोई भी एक कोण नब्बे हो जाएगा तो समकोण हो जाएगा, है ना। चलिए तो यहाँ पे लेके चलते हैं, angle A plus angle B plus angle C बराबर में 180 हो जाएगा ना। क्यों होगा? क्योंकि हमें पता है कि त्रिभुज के त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, तीनों कोणों का योग, तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है, इसलिए ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो एंगल ए है आपका एक्स, एंगल बी है थ्री एक्स और एंगल सी है आपका वाई बराबर में 180। तो यहाँ से हो जाएगा चार एक्स प्लस वाई बराबर में 180। एक यह समीकरण तैयार हो गया और दूसरा समीकरण दिया हुआ है तो वो लिख लेते हैं। आ, इसको पहले सीधा करके नहीं लिख सकते हैं, माइनस का पाँच एक्स और प्लस का तीन वाई बराबर में तीस, यह दूसरा समीकरण हो गया। तो एक काम करो ना, इसी में तीन से गुना कर दो इसमें एक से, ताकि वाई वाला सेम हो जाए। समीकरण एक तथा दो से, तो चार से गुना करेंगे तो बारह का एक्स, बारह एक्स प्लस में तीन वाई और कितना हो जाएगा, अठारह तीन चौवन, पाँच सौ चालीस डिग्री। और यहाँ एक से गुना होगा तो वही होगा, माइनस का पाँच एक्स प्लस का तीन वाई बराबर में तीस, ठीक है। चलिए साइन बदलते हैं, यहाँ प्लस, यहाँ माइनस, यहाँ माइनस, ये कट जाएगा। सत्रह एक्स बराबर में हो जाएगा पाँच सौ दस, इसको ले जाएंगे भाग में, एक्स का मान तीस आ जाएगा। एक्स का मान समीकरण एक में रखने पर, चाहे दो में, जिसमें मर्जी उसमें रख दो, एक में रखने पर, ठीक है, समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक है आपका चार एक्स प्लस वाई बराबर में एक सौ अस्सी। एक्स की जगह कितना रखना, तीस ना, तो चार गुना तीस और प्लस में वाई बराबर एक सौ अस्सी, तो ये एक सौ बीस हो जाएगा। एक सौ बीस को उधर ले जाके घटा देंगे, तो एक सौ अस्सी में से बीस, एक सौ बीस घटाएंगे तो यहाँ से आ जाएगा साठ। अच्छा, तो इसलिए एंगल ए क्या होगा, तो एंगल ए आपका एक्स था ना, यानी तीस डिग्री। एंगल बी आपका क्या होगा, तो वह थ्री एक्स था, यानी कि तीन गुना बीस, तो तीन गुना तीस ना, तीन गुना तीस यानी कि नब्बे। और एंगल सी कितना था, तो एंगल सी आपका है वाई था, तो एंगल सी वाई है यानी कि साठ। तो यहाँ पे एंगल बी तीस आ गया, चूंकि angle B sorry angle B आपका नब्बे आ गया, अतः त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज है, क्योंकि एक कोण नब्बे आ जा रहा है ना, इसलिए यह समकोण त्रिभुज हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखो, जब एक आयत की लंबाई पांच मीटर घटा दी जाती है और चौड़ाई तीन मीटर बढ़ा जाती है, तब उसके क्षेत्रफल में।